Video अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि इसके रिलेटेड जो भी वीडियो मैं डालूँ आपके पास उसका नोटिफिकेशन चला जाए और आप उसका लाभ उठा सकें। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। Namskar dosto, मैं किशन उपाध्याय स्वागत करता हूँ आपका अपने red act यूट्यूब चैनल में। दोस्तों कैसे हो आप? सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, अगर आप एक यूट्यूबर हो, जी हाँ दोस्तों मैं आपको बता दूँ, अगर आप एक यूट्यूबर हो जो कि आपका एज है, उम्र 18 साल से कम है, तो आपके मन में एक हमेशा एक सवाल आता होगा जो कि दोस्तों बहुत ही कन्फ्यूजन वाला होगा और आपको कहीं से भी उसका सोल्यूशन नहीं मिल पा रहा होगा। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ जो कि मेरे साथ फेस हुआ, मेरे साथ भी वो प्रॉब्लम था, तो आज मैं आपको अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से वो प्रॉब्लम को ही क्लियर करने वाला हूँ। कभी भी आपके मन में वो सवाल नहीं आएगा। वो जो सवाल दोस्तों हमारा मोनिटाइजेशन को लेकर है। जी हाँ दोस्तों, आपको पता होगा कि जब भी आप 4000 घंटे और 1000 सब्सक्राइबर पूरे कर लेते होंगे अपने चैनल पे, जो कि यूट्यूब पे एक पॉलिसी है, 4000 घंटे और 1000 सब्सक्राइबर पूरे करने के बाद आपके मन में एक हमेशा सवाल आता होगा कि हम जो अपने एक ईमेल आईडी से adsense अकाउंट बनाते हैं, जो ईमेल होता है वो होता है किसी और के नाम से और उसमें एज वगैरह सारा कंप्लीट होता है, तो क्या हम अपने यूट्यूब चैनल में उस ईमेल को ईमेल को ऐड कर सकते हैं? तो उसका दोस्तों सोल्यूशन है, जी हाँ, आप किसी का भी ईमेल, अगर आपको उसका पासवर्ड मालूम है, आपके घर का किसी का भी हो, तो उस ईमेल को आप अपने adsense अकाउंट को क्रिएट करने में यूज कर सकते हो। ठीक है, पहला हमारा जो क्लियर कन्फ्यूजन हुआ कि ईमेल किसका यूज करना है adsense क्रिएट करने में, तो मैं आपको क्लियर ही कर दिया कि किसी का भी आप ईमेल डाल सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि जिस चैनल, जिस ईमेल से आप यूट्यूब चैनल बनाए हो उसी ईमेल से अपना adsense अकाउंट भी बनाना पड़ेगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, कोई कंपलसरी नहीं है, आप किसी का भी ईमेल यूज कर सकते हो। अब दोस्तों दूसरा जो हमारा सवाल आता है कि जब हमारा adsense क्रिएट होता है तो कुछ डिटेल हमें भरना पड़ता है, वह डिटेल किसका भरें? जैसे डिटेल में आता है नाम आता है, एड्रेस आता है, पूरा एड्रेस आता है और स्टेट और डिस्ट्रिक्ट और मोबाइल वगैरह नंबर पूछता है adsense क्रिएट करने में, तो हम किसका डालें? आपका वो सवाल आता है कि भाई आप कंफ्यूज होंगे कि यह किसका डालें, जिसका ईमेल यूज किया उसका डालें या जिसका यूट्यूब पे चैनल जिस ईमेल के नाम से है, जिस जो इसका ओनर है इसका डालें। तो मैं आपको बता दूं वो भी कंपलसरी नहीं है। आप जिस ईमेल से adsense अकाउंट बनाए हो, ईमेल से, जिसके ईमेल के माध्यम से आप यू सॉरी आप adsense अकाउंट अभी लॉगिन किए हो, वो भी डिटेल डाल सकते हो। या अगर आपका 18 साल से कम उम्र के हैं तो आप अपने घर में अपने पिताजी का, अपनी माताजी का, अपने भाई बहन किसी का भी डिटेल वहाँ पे फिल कर सकते हो। adsense का ऐसा कोई पॉलिसी नहीं है, जिस ईमेल से आप adsense क्रिएट करोगे ज़रूरी नहीं है उसी ईमेल से आप adsense अकाउंट भी बनाओगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप किसी का भी आप वहाँ के मतलब उसके नाम से पहले adsense अकाउंट न हो, ठीक है। एक बात आपको ध्यान रखना होगा कि जो भी adsense क्रिएट करेंगे, जिस ईमेल से करेंगे उस ईमेल से ना ही एक भी कोई adsense पहले बना हुआ हो, ना ही उस एड्रेस पे, उस डिटेल पे कोई एड्रेस सॉरी कोई adsense अकाउंट बना हुआ हो। तीसरा जो हमारा सवाल है, जब हमारे adsense अकाउंट में दस डॉलर कंप्लीट हो जाता है तो how can payment add करके एक आता है, आप अपना वहाँ पे बैंक के अकाउंट कैसे ऐड कर सकते हैं। तो वहाँ पे ऑप्शन इनेबल होता है। दस डॉलर के अगर आपके adsense में कम है दस डॉलर से, तो वो ऑप्शन इनेबल नहीं होता है, वहाँ पे आप अपना बैंक पासबुक ऐड नहीं कर पाते हैं। लेकिन जैसे ही आपका दस डॉलर आपके adsense अकाउंट में पूरे होते हैं तो वो ऑप्शन इनेबल हो जाता है और आप वहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर ऐड कर सकते हो। तो आपके मन में ये सवाल आता होगा कि वहाँ पे मैं किसके नाम से किस कौन सा बैंक अकाउंट यूज करूँ। तो कॉमन सी बात है, आप सोचते होंगे कि भाई जिसके जिस ईमेल पे और जिसके नाम से मैंने पहले adsense अकाउंट साइन अप किया उसका डालूँ, या जो यूट्यूब का ओनर है, यूट्यूब पे चैनल का जो ओनर है उसका अकाउंट डालूँ, या जो हम जिसके नाम से अपना adsense अकाउंट हमने बनाया था उसका बैंक अकाउंट डालूँ। तो ये दोस्तों मैं आपको बता दूं, यह भी कोई adsense का कोई कंफर्मेशन पॉलिसी नहीं है कि आप जिसके नाम से साइनअप किए हो adsense उसी का बैंक पासबुक डालो, जिसका डिटेल भरे हो आप उसी का बैंक अकाउंट डालो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ठीक है दोस्तों, ये बहुत से नए यूट्यूबरों को ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ा होगा, क्योंकि मेरे साथ जब फेस हुआ तो मैं समझ गया कि भाई हर यूट्यूबर की यही प्रॉब्लम आती होगी। तो मैंने सोचा भाई इस पर एक टॉपिक बनाऊँ। तो देखो, आप वहाँ पे किसी का भी बैंक अकाउंट यूज कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि यूट्यूब वाला ही डालो या adsense जो क्रिएट किए वो डालो, जिसके नाम से किए हो उसी का डालो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप अपना डालो, लेकिन आप अठारह साल से ऊपर के आप होने चाहिए। ठीक है, ये एक कंडीशन है adsense का कि अठारह साल से अगर कम के हो तो आपके अकाउंट में पैसे नहीं जा पाएंगे। तो यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा I think. तो देख लो, आप यहाँ पे अकाउंट में किसका डाल सकते हो, अपने माता पिता, भाई बहन, मतलब उनका ये जो अकाउंट है ना पहले किसी भी adsense अकाउंट में पड़ा ना हो, ये आपको ध्यान रखना है कि जो भी डिटेल आप adsense में भरना या साइनअप करते वक्त या पेमेंट एक्सेप्ट करते वक्त बैंक अकाउंट और नंबर डालते वक्त, ये बात को आपको ध्यान रखना है भाई साहब कि आप ऑलरेडी हैव वाला जो प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ सकता है, आपका पेमेंट रुक सकता है, लेकिन आपको कंफर्म करना होगा कि जो भी मैं डिटेल भर रहा हूँ वो किसी भी पहले से adsense अकाउंट में इनेबल ना हो, क्योंकि adsense का एक पॉलिसी है कि एक नाम से और एक बैंक अकाउंट से एक मोबाइल नंबर से सिर्फ एक ही adsense अकाउंट बन सकता है। तो ये पॉलिसी आपको, यही एक पॉलिसी है, आप अपने दिमाग में बैठा लीजिएगा। ठीक है, तो वहाँ पे आप किसी का भी बैंक अकाउंट डाल सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आप यूट्यूब वाला डालो, adsense वाला डालो, adsense sign up वाला डालो, किसी का भी। अगर आप अठारह साल से कम है और आपके, आ, आपका adsense अकाउंट आपके पिताजी के नाम से है तो आप अपना बैंक अकाउंट बहुत ईजी तरीके से डाल सकते हो। कंफर्म आपको करना है कि वो बैंक अकाउंट पहले से किसी के adsense अकाउंट में यूज ना हो। तो आज का हमारा यही टॉपिक था। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ भाई लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि ये टॉपिक आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलने वाला है, जाके आप सर्च भी कर सकते हो। तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा, ताकि इसके रिलेटेड जो भी वीडियो डालूँ आपके पास उसका नोटिफिकेशन चला जाए और आप उसका लाभ उठा सकें। दोस्तों आज के इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।